हाई फ्रेंड्स मैं अकांचा सन्मा जी की वितकांशा मैं आपका स्वागत करती हूं MPPSC प्रेक्टिस सेट में आज हम दूसरा प्रेक्टिस सेट करने वाले हैं कल मैंने आपको प्रेक्टिस सेट वन कराये था प्रेक्टिस सेट वन वे मैंने आपको अल नीलो अल नीलो आप 10 से संबंदित कोशन कराए थे और आज हम पढ़ेंगे ओडी ओपी से संबंदित मतलब वन डिस्टिक वन प्रड़क्ट एक जिला एक उत्पात से संबंदित कोशन यूनिट सिक्स का प्रमुख टॉपिक है यह जो हमारी जो प्रैक्टिस सेट आये हैं 10,000 प्लस प्रशनों के उ सिरीज की बुकिंग आरम हो गई है 4999 सॉफ्ट कॉपी है 13999 प्लस कॉरियर हाट कॉपी है जिसको भी बुकिंग करना है कर लीजिए रिव्यू क्या है जो करा रही हूं कोशन वही रिव्यू है यही जो कोशन है यही प्रैक्टिस सेट बनाए गए है नियूस लेवस की अक उत्पाद को कितनी कैटेगरी में बाटा है तो तीन कैटेगरी में बाटा गया है एक जिला एक उत्पाद को इसमें क्या होता है कुछ उद्योक से सम्मंदित उत्पाद होते हैं कुछ क्रसी से सम्मंदित उत्पाद होते हैं कुछ फलों से फसल से सम्मंदित उत्पाद होत के तहत किया है मध्यप्रदेश आत्म निर्भर क्रसी आत्म निर्भर मध्यप्रदेश आत्म निर्भन मध्यप्रदेश या कोई नहीं तो मध्यप्रदेश सरकार ने जो एक जिला एक उत्पाद योजना का आरंब किया है वो मध्यप्रदेश आत्म निर्भर क्रसी के अंतरग मद्यप्रदेश में O D O P O D मतलब 1 D मतलब दिस्टिक फिर ओ मतलब 1 O प्रड़क्ट 1 दिस्टिक 1 प्रड़क्ट योजना फरवरी 2023 से आरंब की गई थी मद्यप्रदेश में यह आपको अगर यह वाली PDF कर ली मतलब एक जिले कुटपत का कोई भी कोशन आएगा आप सॉल्ब कर लेंगे जो अगर आप हमारा टेस्ट चाहूँन सॉल्ब कर लेंगे हमारी जो MPPACP की टेस्ट सीरीज उसमें आपको 100 टेस्ट मिलने वाले हैं इसको इस वार नाम मैंने प्रेक्टिस सेट रखा है क्योंकि प्रेक्टिस ही तो है आप ज्यादा से जैसे प्रेशनों की प्रेक्टिस हर यूनिट के 1000 प्लस प्रेशन है जल्द अपनी बुकिंग करा दीजे जो भी बुक कराना चाहते हैं सबी कोशन की घर पर बैटके प्रेक्टिस कीजिए थ्योरी नोट्स भी हमारे अवलेवल है थ्योरी नोट्स हमारे हैं बहुत इजी लेंगवेज में अगर आप थ्योरी नोट्स प्लस हमारा प्रेक्टिस सेट लेने चाहते हैं यह वाला प्रेलिम्स हो या अगला प्रेलिम्स के लिए तो थ्योरी प्लस प्रेक्टिस सेट भी ले सकते हैं दोनों का प्राइज जो है वो थ्री ट्रपल लाइन है दोनों अगर आप लेते हैं अगर आप केवल थियोरी नोट्स लेते हैं तो 2799 है केवल टेस्ट लेते हैं तो 1399 है टेस्ट रकेरे की सॉफ्ट कॉपी मिल जाएगी थियोरी नोट्स की सॉफ्ट कॉपी नहीं है दूसरा है मध्य प्रिदेश आत्मिर पर क्रसी के अंतरगत उन उत्पादों की गुडवत्ता सुधार ग्रेंडिंग पैंकिंग आधी का वैल्यू एडिसन किया जाएगा ये भी सही है विदेशों में क्रसी उत्पादों की मांग बढाने के लिए विशेस प्रेस किये ये चारों ही सही हो जाएंगे तो एक दू तीन चार इसका अंसर सही हो जाएगा अगला कुशन है एक अत्रफाद योजना मध्य प्रिदेश के 55 जिलों से कितने जिलों में वर्तमान में कारे रहते तो वर्तमान में यह 52 वमें कारे थे क्योंकि उस समय जब यह आरम हुई थ तो उस समय ये 52 जिलो में ये बरतमान में कारे रथ है एक जिला एक उत्पाद योजना अगला गोशन है कोदो कुटकी किस जिले का उत्पाद है कोदो कुटकी जो है वो किस जिले का उत्पाद है जबल अनूपपुर का उमरिया का जबलपुर का ये डिंडोरी का तो जो कोदो कुटकी है मैंने इसको ट्रिक द्वारा भी करवाया था अनूप डंडा लेके कुट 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 कर रहा है से मैंने करवाया था तो ये जो है एक और चारिस का अंसर होगा कोदो कुट की जो है वो अनूप पुर का और डेंडोरी का एक जिला एक उतपाद है किसका है अनूपपुर का है अनूपपुर और डिंडोरी का है कोदो कुटकी कोदो कुटकी एक मोटा अनाज होता है मोटे अनाज के लिए स्रीयन योजनावी चला जा जा रहे रानी दुर्गवती स्रीयन योजनावी मद्दप्रे सरकार में चलाई जा रही है और कोदोट की मौटे अनाच को बड़ावा देने के लिए और भी बहुत सारी योजनाए चलाई जा रही है अगला कोशनें में आपको सही जोडे बनाना है कौन सा किस जले का उत्पाद है ये आपको बताना है तो आपको बताने है अशोकनगर का क्या है अशोकनगर का क्या है खंडवा का क्या है टिकमगर का क्या है दमहू का क्या है तो यह आपको सबसे पहले खंडवा मैंने एक ट्रिक बताई दी आपको मैंने एक जिलाएक उत्पाद की ट्रिक द्वारा भी करवाया है ट्रिक भी मैं आपको comment box में डाल दूँगी तो आप ट्रिक देख लिजेगा एक ही part करवाया है भी ट्रिक का तो उसमें आपको बहुत सारे याद हो जाएगे मैंने का था खंड खंड में पियाज रहती है तो खंडबा किसका है खंडबा का इंज लाइक उतपात क्या है पियाज अशोक नगर की चंदेरी की साड़ियां है वो बिस्व प्रसिद ने तो अशोक नगर का क्या हो जाएगा चंदेरी हो जाएगा ती दम्हू का क्या हो जाए तो दमो का हो जाएगा चना और टीकमगड का क्या हो जाएगा अद्रक हो जाएगा टीकमगड का क्या है टीकमगड का अद्रक है तो यह याद रखिएगा अशोक नगर का चंदेरी साड़ी खंडवा का प्याज दमो का चना और टीकमगड का अद्रक मुदा मोह चना मोह लेता तो सोचते हैं यार क्यों खाएं यह मेरी बता रही हूं मेरी रिस्तिती आपके साथ ही होता हो तो पता नहीं सबका अलग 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 इंडिविजूल है कि आप लोगों को क्या पसंद है कोई चनार जब प्याज याज नीवू वगिरा में आता है तो मन को मोह लेता है तो ऐस पुर का उतपाद है महुआ याद रखेगा अगला कोशन है जर्दोसी पर्स वर जूट किस जिले के उतपाद है जर्दोसी पर्स वर जूट है भोपाल जिले के उतपाद है जूर जर्दोसी पर्स वर जूट किस जिले के हैं भोपाल के हैं अगला है संत्रा किन जिलों का उ सब्सक्राइब उस सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर रहें तो आप सुपर्वाइजर का एक्जाम भी दे ही रहे होंगे क्योंकि गवर्णमेंट जॉब पाना तो सबसे में उद्देश होता है मैं हम जादा से जदा कोशन की प्रैक्टिस करा सके मेरा मनी खुद भी नहीं जब भी कोई चीज मेरे को कोई पेमेंट करता तो मुझे लगते कि मैं उसको क्या ही नहीं दू मैं सब कुछ इसको ऐसे चीज़ प्रवाइट करा दूं कि वह एक्जाम के लिए कर सकते हैं लास्ट यह नहीं छूट जाए तो वही मेरे गुरूप का लाने का उद्देश रहता है तो गुरूप भी गुरूप में बहुत संदर तैयारी करवाई जारी डेली करन्ट अफेर्स की पीडियाफ भी गुरूप में दी जाती है जो हमारे प्रिलिम्स का है और प्रिलिम्स के नूट या पन्ना तूर दाल कहां का है तो तूर दाल इन में से कहीं का नहीं है तूर दाल नर्सिंग पॉर में होता है तूर दाल कहां होती है नर्सिंग पॉर में होती है इन में से कहीं नहीं होती है अगला कुशन है बढ़वानी का उत्पात क्या है केला सागोन की लकडी लहसु या अद्रक अगला है आपको सही जोड़ी बनाना है कि कोन सा कहा पर होता है यह आपको बताना है इन में से सही जोड़ी बनाई मैं कौन सा उत्पात कहां कहां पे होता है देखो बासमती चावल कहां होते हैं क्रसी उपकरन कहां होते हैं हल्दी कहां होती है अमरूत कहां पे होते हैं तो ये आपको बताना है जैसे कि सरसों की बात की जाए तो सरसों कहां होती है भिंड में होती है, सरसों कहां होती है, बंड में, क्रसी उपकरन कहां होते हैं, स्योपुर में, क्रसी उपकरन कहां होते हैं, स्योपुर में होते हैं, क्रसी उपकरन, हल्दी कहां पर पाई जाती है, हल्दी विदीशा में होती है, हल्दी पर एक विदीशा का भी, विदीशा म याद रखिए सरसु कहां पर होती है भिंड में बासमती चावल होते हैं सियोपूर में बासमती चावल कहां होते हैं सियोपूर में होते हैं क्रसी उपकरन विदीशा में होते हैं क्रसी उपकरन कहा होते हैं विदीशा में हल्दी होती है सहडोल में और अमरूद होता है राइस सेन में होता है बासमती चावल सहडोल में होते हैं क्रसी उपकरन विदीशा में है इस प्रिकाइसे यह पूरा डिवाइड है तो इसको याद रखिएगा अगला कोशन है चिनोर चावल कहां के उत्पाद है रीव अभी हाली में चिनोर चावल को तो जी आई टेग भी मिल गया हैं लकड़ी के खिलोने और हस्त सिल्फ यह दोनों ही सीहोर के उत्पाद हैं और इनको एक जिला एक उत्पाद में जाना जाता है कपड़े की जैकिट कहां का उत्पाद है सतना सागर सिप्पूरी या मनसौर कपड़े का जैकिट कहां का है तो कपड़े का जैकिट है वो सि सैनिया का उत्पाद किया है घोड़ है अम्रूत किस जिले का उत्पाद नहीं है इन मेंसे ऐसा कौन है जि स्योपुर के वद की जागर का अम्रूत उत्पाद नहीं है बाकि सभी जगेगा गातोगन का में चांगन सतना का- messenger क्या हो जाएगा टमाटर हो जाएगा अधरक किन जिनों का उत्पाद हो जाएगा अधरक तो से ज्यादा जिलों का उत्पाद है तो अधरक किसका हो जाएगा टीकमगण में भी होता है निवाडी में भी होता है बढ़वानी में भी होता है उमर या में अधरक नहीं होता है अ याद रखेगा बटिक प्रिंट कहां का उत्पाद है उजेन का है इस प्रिकार के प्रेक्टिस सेट आपको यूनिट वाइज मिलने वाले हैं दस अजार प्लस सेट लगभग 11,000 होंगे इसकी सॉफ्ट कॉपी जो है वो 499 की है और हाट कॉपी 1399 की है यह नंबर वाट्स अप का इस नंबर पर आप वाट्स अप करके हमारा प्रैक्टिस सेट ले सकते हो कैसे कोश्चन है आप उपर देखी रहे हूं जो उपर करवा रही हूं पो टैस्ट 75 करवा रही हूं जो कल करवा था मैंने 26 करवाय था यह हमारे प्रेलिंस के नोटस हैं प्रेलिंस के नोटस में आपको यह ठिछी नोटस मिलते हैं टोटल 10 बुकलेट मिलती है बहुत लेंगविजय मैं wenे प्राब्लिम लातिauthor चार डाइंको करके इनको बनाया है हस्तनिर्म प्रॉब्लम आती है तो यह इनके साथ हमारी जो जितनी पी सीरी स्की वीडियो रहेंगी जो मैं करवारी हूं वो सब इसके गुरूप में दी जाएंगी करेंट अफिरस दिये जाएंगे नोट्स अभी हाट कॉपी में ही उपलब्द है टोटल दस बुकलेट आपको नोट्स म में मिलेंग साथ में मिलेगा नोट्स लेने पर एक वर्टस अपका गुरूप जहां हम और्लाइन तयारी कर रहे है मैथपुन कोश्षण क्यों है theory notes अकेले भी ले सकते हो mcq notes अकेले भी ले सकते हो mcq जो है soft copy में भी मिल जाएगा आपको theory notes हमारी केवल hard copy में मिलेंगे दोनों के साथ आपको individual अलग-अलग group मिलेगा यह देख सकते हैं आप इस प्रेकार के हैं पूरे theory notes बहुत easy language में cover किया है आपको अगले परी मेंस में भी आपको बहुत helpful होंगे यह हमारे notes मेंस के भी notes तयार किये जा रहे हैं रिटर न्यू से लेवर्स के according जैसे कि आपको पते ही हमारे notes प्रेशन उत्तर श्रंकला में रहते हैं जल्दी आपके पास वह भी उपलब धोंगे तो अगर आप यह हमारे theory notes लेना चाहते हैं यह वाली पूरी दस बुकलेट मान चित्र वाली चित्रात्मक पृस्तुती की साथ मेंली बनाया है यह आप हमारा यह practice set लेना चाहते हैं य आपको जो भी discount होगा वो कर देंगे बाकि supervisor का single लेना चाहते हैं तो 1399 में इसके साथ एक group मिलेगा group में आपकी तैयारी करवाई जाएगी तो चलिए start करते हैं अगला question हम अगला question है एक जिला एक उत्पाद के अंतरगा जबलपुर जिले की किस वसल को चेनित किया है मटर गयहूं अरहर या गन्ना तो एक जिला एक उत्पाद में किसको समलित किया है मटर को किया है किसको सामिल किया है मटर को कटनी जिले में एक उत्पाद एक योजना में किसका चैन किया है कटनी जे लेजे तो कटनी से टामाटर का किया है सतना से भी टामाटर और कटनी से भी टामाटर का किया है अगला गोशन है और कटनी से अरहर और संतरा का भी है लेकिन में जो है वो टामाटर है बाग प्रिंट के लिए विश्व फिख्याती प्राप्त करने वाले प्रमुख व्यक्ति कौन है, ओम प्रिकास चौरसिया, बंसी कॉल, मुहम्मद यूसुफ खतरी या उपरोग सभी, तो जो बाग प्रिंट के लिए जो जाने जाएंगे, वो है मुहम्मद यूसुफ खतरी, कौन है मुहम्मद यूसुफ खतरी, पन्ना जिला किस उत्पात के ल के लिए किस जले को चुना गया है एक शुकन के लिए कत्षन के लिए इन में से क्या सही होगा लोकल बोकलपर आधारत राज्यक की आयवड़ाना चोते और मद्यम किसानों का रास्टी स्तर्व प्रसद्धी दिलाना या उपरुक्त सभी तो इसके उपरुक्त सभी ही आंसर हो जाएंगे अगला है आमनुसंधान संस्थान मद्यपदेश में कहां परिस्तित है आमनुसंधान संस्थान तो ये आमनुसंधान संस्थान जबलपुर में है बाजरा के लिए एक जिलाई को उत्पाद योजना में किसको सामिल किया है बाजरा के लिए भिंड जिले को सामिल किया है बाजरा किस जिले का उत्पाद है बाजरा भिंड़ जिले का उत्पाद है फ्रेंड्स आप मुझे फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं फेस्बुक की लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्सन बॉक्स में मिल जाएगी और इसके लाब इंस्टा पर भी आप मुझे अकांशाः 1957 की नाम से फॉलो कर सकते हैं टेलिग्राम लिंक भी आपको मेरे डिस्क्रिप्सन बॉक्स में मिल जाएगी वैसे आप टेलिग्राम में सर्च भी करेंगे एंपी पैसी वाई जीके वितकांशा तो भी आपको मिल जाएगा अगला कोशन है राजगर जिला एक जिला एक प्रिकार यहाँ पर फूछ रहे हैं कि लेस्अ किस किस का है तो मंसौर और रतलाम दोनों का है लहसुन मंसौर में भी होता है और रतलाम में भी होता है रतलाम के स्योवी है और रियावन लहसुन रतलाम का है आलू के लिए एक उत्पाद एक जिला एक उत्पाद में किसका चैन किया गया आलू के लिए देवास इंदौर गौालियर तो ये स अलवा से किया है संत्रे का किसरी आली राजपुर जिले किस इत्पात का चाहिन किया है। हुआ है अगला है अनुपूर जिले किस इत्पात को चुना गया है। को पॉर्क्से आम को चुना गया है अशोक नगर से भी टंटर को भी चुना गया है और एक और बैतूल गडर कवित गया है जई नभी साड़ी है पृंडगरले को अचगोपेट के सा उतपाद है। सीता फोल है आवला है धनिया या बाजरा है थो भंड जिले से किसको चुना गया है बाजरे चुना गया है बीज्ट से इससे बाजरे को सु front स हमारा आगे की मैं इस ओANT नेक्स एक कराऊंगी next test कराऊंगी अगर आप इसके पूरे test चाहते हैं तो आप हमारे practice set लेकिए ज्यादा से ज्यादा practice कर सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो like share subscribe जरू कीजेगा okay fan thank you